ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम। दोस्तों, अभी अभी मैं Ranbir Kapoor की Shamshera फिल्म देखकर थिएटर से घर आया हूँ। फिल्म कुल मिलाकर लगभग दो घंटे और अड़तीस उनतालीस मिनट की है, काफ़ी लंबी चौड़ी फिल्म है। देखिए, मैंने इस फिल्म का टीज़र और ट्रेलर दोनों का Review किया हुआ है और उन दोनों ही Review में मैंने जो एक भय व्यक्त किया था कि मुझे इन इन बातों का डर लग रहा है, जैसे कि हमारे आदिवासी समाज के शौर्य और पराक्रम के इतिहास के साथ कहीं ये फिल्म छेड़छाड़ ना कर दे, फिक्शन की आड़ में कहीं गलत इतिहास ना दिखा दे। ये जो डर अंदर से लग रहा था ना इसका ट्रेलर देखकर, आज जब मैंने फिल्म देखी तो जो जो मेरे मन में बातें थी, जो डर था, वो सब बातें बिल्कुल सही होते हुए बड़े पर्दे पर मुझे दिख रही थी। सच में ये दो घंटे और अड़तीस मिनट बड़े ही पीड़ादायक थे मेरे लिए। देखिए, कई बार हम कहते हैं कि आज भी हमारे देश में कई लोगों की मानसिकता है ना, वो गोरी चमड़ी की गुलामी की मानसिकता है। और जब मैंने ये फिल्म देखी तो बिल्कुल उसी मानसिकता के साथ शायद इस फिल्म को बनाया गया है, ऐसा बार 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 अंदर लग रहा था। क्योंकि इसमें जो ब्रिटिशों के जो कैरेक्टर्स हैं ना, जितने भी ब्रिटिश कैरेक्टर्स हैं, उनके अंदर भी एक मानवता, ह्यूमैनिटी दिखाई गई है। आ, कई बार जब कुछ गलत हो रहा होता है तो उन ब्रिटिश कैरेक्टर्स के चेहरे पर भी ग्लानि, पश्चाताप हमें कुछ देखने को मिलता है। पर दूसरी तरफ शुद्ध सिंह, जिसे फिल्म में बार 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 कई बार उच्च जाति का, उच्च जाति का, ऊंची जाति का ऐसा वर्ड कई बार फिल्म में उपयोग किया गया है। मतलब फिल्म की शुरुआत के पंद्रह एक मिनट में तो जाति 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 ये शब्द इतनी बार आता है कि हम उसकी गिनती भी भूल जाते हैं। कुल मिलाकर मतलब जो हिंदू संस्कृति को फॉलो करते हैं, या मतलब जो तिलक लगा रहे हैं, चोटी रख रहे हैं, इन इन कैरेक्टर्स के लिए फिल्म में ऊंची जाति ये शब्द उपयोग किया है। तो ये जो शुद्ध सिंह है वो कई सीन्स में इतना क्रूर उसे दिखाया है, इतना क्रूर उसे दिखाया है। एक सीन में एक कैरेक्टर है, देखिए कुछ स्पॉयलर्स आ सकते हैं, अगर आपको बिल्कुल भी स्पॉयलर्स नहीं चाहिए तो आप फिल्म देखने के बाद ये Review देखना। तो ये जो शुद्ध सिंह का कैरेक्टर है, एक सीन में आ, Vaani Kapoor जो एक नवजात शिशु को जन्म देती है, तो उसके बाद तुरंत शुद्ध सिंह वहां पर जाकर उस बच्चे को मारने वाला होता है बंदूक से, पर तभी ब्रिटिश बीच में आते हैं और शुद्ध सिंह को रोकते हैं। तो इस प्रकार से ब्रिटिशों के चेहरे पर भी कई सीन्स में हमें वो मानवता दिखाई देती है, एक पश्चाताप हो रहा है इन गलत बातों को देखकर, ऐसा ब्रिटिशों को इसमें दिखाया गया है। और दूसरी तरफ शुद्ध सिंह को अगर हम देखें तो पूरी तरीके से एक दरिंदा, या दरिंदा शब्द भी छोटा हो, उस प्रकार से उस कैरेक्टर को उन्होंने पूरी फिल्म में दिखाया है। देखिए, हमने जो इतिहास पढ़ा हुआ है, चाहे वो भगवान बिरसा मुंडा जी का हो, या पाइका स्वतंत्रता संग्राम के बारे में हमने जो पढ़ा हुआ है, या और भी हमारा सैकड़ों वर्षों का जो स्वतंत्रता संग्राम का जो इतिहास है, उसे अगर हम देखें, पढ़ें, तो उससे ये फिल्म पूरी तरीके से विपरीत, अपोजिट हमें कुल मिलाकर देखने को मिलती है। दोस्तों, मैं तो आपको यहाँ पर सजेस्ट करूंगा कि अगर आपको आपके समय को सार्थक करना है और स्वतंत्रता संग्राम के बारे में अगर आप कुछ सुनना चाहते हैं तो KUKU FM पर क्रांतिकारी सुभाष ये ऑडियो बुक आप अवश्य सुनना। इस ऑडियो बुक के माध्यम से महान स्वतंत्रता सेनानी नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी के बारे में आपको कई सारी अनसुनी बातें, इतिहास आपको जानने को मिलेगा।
शिशु सुभाष पालने में निद्रामग्न है। सहसा पालने के समीप दिव्य प्रकाश फैलता है और मां दुर्गा जैसी भव्य आकृति प्रकट होती है। उस आकृति के हाथों में एक पुष्प मालिका है। वह तेजस्वी नेत्रों से अपलक शिशु सुभाष को निहारती रहती है। राय बहादुर सांसें संभाले अचरज से यह अद्भुत स्वप्न दृश्य देखते रहते हैं। फिर वो भव्य आकृति आगे बढ़कर पुष्पमालिका शिशु के गले में पहनाती है। ओ देवपुत्र, तू अवतारी है, तुझे जननी जन्मभूमि को बंधन मुक्त कराने के लिए जन्माया गया है। मेरा आशीष है कि तू अपने महान उद्देश्य में सफल हो। और वह पुष्पमाला शिशु के गले में जा पड़ी। मां, साक्षात मां दुर्गा! भाव विभोर होकर राय बहादुर देवी के चरण स्पर्श करने को झपटते हैं।
और दोस्तों, KUKU FM पर ऐसे चार हज़ार से ज़्यादा ऑडियो शोज अवेलेबल है, एक हज़ार घंटों से ज़्यादा की कंटेंट लाइब्रेरी अवेलेबल है, और वो भी motivational, biography, romantic, horror, thriller, crime, drama, comedy, social, cultural, धार्मिक, ऐसे कई सारे अलग-अलग जोनरा में ये कंटेंट उपलब्ध है। और वो भी हिंदी और अंग्रेजी के ही साथ में आप कई अन्य प्रादेशिक भाषाओं में भी सुन सकते हैं। KUKU FM एक proudly made in India app है। इस ऐप को डाउनलोड करने की लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन और पिन्ड कमेंट में दी हुई है, और साथ में ही मैंने एक कूपन कोड भी दिया है। इस कूपन कोड को यूज़ करके पहले जो ढाई सौ यूज़र्स हैं उन्हें KUKU FM के ईयरली सब्सक्रिप्शन पर फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा, यानी तीन सौ निन्यानवे का जो सब्सक्रिप्शन है वो आपको मात्र एक सौ निन्यानवे में ही मिलेगा। तो KUKU FM को डाउनलोड करना आप बिल्कुल भी मत भूलना। देखिए, जैसे कि हमें इतिहास में पढ़ने को मिलता है कि ब्रिटिश भारत में इस देश की सभ्यता को, संस्कृति को नष्ट करने के लिए आए थे, और इस देश की सभ्यता को, संस्कृति को नष्ट करने को वो भारतीयों को सिविलाइज्ड करना कहते थे। और इसके कई सारे प्रमाण हमें देखने को मिलते हैं कि किस प्रकार से ब्रिटिशों के द्वारा एवेंजेलिकल मूवमेंट्स को सपोर्ट किया गया था, मिशनरीज को बढ़ावा दिया गया था, आ, या यहाँ के सात लाख गुरुकुलों को नष्ट करके, बंद करके किस प्रकार से उन्होंने एक अंग्रेजी शिक्षा व्यवस्था में कॉलेज की शिक्षा व्यवस्था उन्होंने शुरू की थी। और सबसे महत्वपूर्ण तो बोडेन प्रोफेसर ऑफ संस्कृत, जिसके बारे में मैं इसके पहले भी कई बार आपको बता चुका हूँ कि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में एक पूरा अलग से डिपार्टमेंट शुरू किया गया था, बोडेन प्रोफेसर ऑफ संस्कृत, और उसका एकमात्र उद्देश्य था भारत को कन्वर्ट करना। वैसे कई सारे प्रमाण हमें इतिहास में देखने को मिलते हैं, पर फिल्म में हमें ये दिखाया गया है कि ब्रिटिश जो लोग हिंदू संस्कृति को फॉलो करते हैं उनके साथ में मिले हुए थे, और वो एक साथ में मिलकर जो समाज का पिछड़ा वर्ग है, जो जनजातीय समूह है, उन पर वो सब मिलकर अत्याचार कर रहे हैं, ऐसा फिल्म में दिखाया गया है। हालांकि अगर हम भगवान बिरसा मुंडा जी के बारे में पढ़े, बचपन में उन्हें शिक्षा प्राप्त करने के लिए कन्वर्ट होना पड़ा था। हालांकि बाद में उन्होंने फिर से घर वापसी की थी, वैष्णव पंथ को उन्होंने स्वीकार किया था, और उसके बाद आजीवन वे मिशनरीज के विरुद्ध लड़ते रहे। जो मिशनरीज आदिवासी समाज को कन्वर्ट करने का प्रयास कर रहे थे। उनके विरुद्ध आजीवन भगवान बिरसा मुंडा जी लड़ते रहे और इस बात से ब्रिटिश इतने ज़्यादा गुस्सा हो गए थे कि उन्होंने भगवान बिरसा मुंडा जी को विष देकर उनकी हत्या कर दी थी। उनके हज़ारों हज़ारों अनुयायियों को उन्होंने गोलियों से भून दिया था। दूसरी तरफ पाइका स्वतंत्रता संग्राम के बारे में हम बारे में भी हम पढ़ पढ़ते हैं कि जब ब्रिटिशों ने जगन्नाथ मंदिर पर कब्जा करके वहाँ पर टैक्स लगा दिया था दर्शन के लिए, तो उसके बाद जो पाइका समाज था, जो किसान थे, बहुत ही समाज के गरीब और पिछड़े समाज से थे, उन्होंने ये स्वतंत्रता संग्राम की ब्रिटिशों के विरुद्ध वहाँ पर शुरुआत की थी। और भी इतिहास में हमें ऐसे कई सारे स्वतंत्रता संग्राम के बारे में पढ़ने को मिलता है। हालांकि फिल्म में तो सारी बातें बिल्कुल इसके विपरीत, बिल्कुल अपोजिट दिखती है। यहाँ पर खमेरान नाम का एक जनजातीय समूह को दिखाया है, जो फिल्म की शुरुआत में उन्हें एक उल्लेख हमें ऐसा मिलता है कि वो राजपूतों के साथ में मिलकर मुगलों के विरुद्ध लड़े थे। ये एक बार फिल्म में उल्लेख मिलता है और वो देखकर ऐसा लगता है जैसे आगे फिल्म में जो कुछ भी उन्हें दिखाना था शायद उसके लिए बस उन्होंने शुरुआत में एक प्रकार से उल्लेख किया हो, ऐसा फिल्म देखते हुए लगता है। तो आ, उसके बाद रा, राजपूतों के साथ लड़ने के बाद जो खमीरान जनजातीय समूह है उन पर जो ऊंची जाति के लोग हैं उनके अत्याचार बढ़ने लगे थे। और फिर उसके बाद जब ब्रिटिश आए तो फिल्म में एक लाइन हमें सुनने को मिलती है कि जो ऊंची जाति के लोग हैं वो अपने नए मालिकों की शरण में गए, यानी ब्रिटिशों की शरण में गए कि हमें ये जो खमीरान जनजातीय समूह है उनसे बचाइए, ये हमें बार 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 लूट रहे हैं। अब ब्रिटिशों के तो बस की बात नहीं थी Shamshera को पकड़ना, तो वहाँ पर एंट्री होती है फिर शुद्ध सिंह की। वो कहता है कि भाई मैं आ, मैं इनको पकड़ के लाऊंगा। और इसके लिए फिर ये जो ऊंची जाति के लोग हैं, जो हिंदू संस्कृति को फॉलो करते हुए उन्हें दिखाया है, ये जो ऊंची जाति के लोग हैं वो ढेर सारा सोना ब्रिटिशों को देते हैं ताकि वो ये खमीरान जो जनजातीय समूह है उन्हें पकड़ कर ला सके। इसके बाद फिर पूरी फिल्म में ये जो शुद्ध सिंह के अत्याचारी फिल्म में दिखाए हैं, ब्रिटिश तो बस नाम के लिए ही शुरुआत में जैसे उनका उल्लेख बस हमें देखने को मिलता है। तो ये शुद्ध सिंह धोखे से ये जो खमीरान जनजातीय समूह है उनको बंदी बना लेता है। एक काजा नाम की एक जगह है, वहाँ पर किला है, उसमें बंदी बना लिया जाता है और उन पर पूरी फिल्म में शुद्ध सिंह अमानवीय तरीके से अत्याचार पर अत्याचार करते जाता है। इवन जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, कई सीन्स में ये दिखाया है कि ब्रिटिशों को भी शुद्ध सिंह की ये जो अत्याचार है वो देखकर पीड़ा हो रही है, दुख हो रहा है, ग्लानि हो रही है। पर शुद्ध सिंह और उसके साथ में जितने भी ये जो ऊंची जाति के सेना में जो पुलिस बल में सुरक्षाकर्मी दिखाए हैं, उन सबको उनके अंदर कोई भी मानवता बची हुई नहीं है। वो अत्याचार पर अत्याचार करते जा रहे हैं। फिल्म में ये सारी बातें देखकर ऐसा लग रहा था जैसे ब्रिटिशों ने जब यहाँ पर सात लाख गुरुकुल बंद कर दिए थे, उसके बाद में मैकॉले ने जो बात कही थी ना, वो आज बिल्कुल सच साबित हो रही है। मैकॉले ने कहा था कि हम यहाँ पर ये जो अंग्रेजी शिक्षा व्यवस्था शुरू करने जा रहे हैं, इससे पढ़कर निकलने वाला जो व्यक्ति होगा वो बाहर से तो भारतीय दिखेगा, पर अंदर से अपनी ही सभ्यता से, अपनी ही संस्कृति से वो हेट करेगा, घृणा करेगा और अंदर से पूरी तरीके से वो कन्वर्ट हो चुका होगा, पश्चिमी सभ्यता को ही वो फॉलो करेगा।
ये बात जो मैकॉले ने कही थी ना, वो आज पूरी तरीके से सत्य साबित हो रही है, सच साबित हो रही है, ऐसा फिल्म देखकर मुझे कम से कम लग रहा था। अब फिल्म में एक तरफ तो शुद्ध सिंह है, उसके साथ के जितने भी सुरक्षाकर्मी हैं वो है, और ब्रिटिशों के पास मदद मांगने के लिए जो समाज के उच्च वर्ग के लोग जा रहे हैं, जिन्हें फिल्म में ऊंची जाति का कहा गया है, ये सब इन सब लोगों को फिल्म में एक तरफ दिखाया है। और दूसरी तरफ है Shamshera, और Shamshera का साथ देने देने वालों में सबसे मुख्यतः फिल्म में जिन कैरेक्टर्स को दिखाया है उसमें एक पीर बाबा का कैरेक्टर है, जो कैरेक्टर Ronit Roy ने प्ले किया है, तो पीर बाबा है। उसके बाद एक Saurabh Shukla, उनका एक धुला सिंह या धुली सिंह करके कैरेक्टर है। आ, इसे फिल्म में इसके लिए एक नास्तिक शब्द उपयोग किया गया है धुली सिंह के लिए। आ, मतलब फिल्म में एक कैरेक्टर को बनिया कहा गया है। <clears throat> आ, वो बनिया इस धुली सिंह को आ, नास्तिक कहता है एक सीन में। तो पीर बाबा है, ये नास्तिक धुली सिंह है। उसके बाद में एक और कैरेक्टर है, एक नगीना करके गांव है, मंदिरों का गांव उसे कहा गया है, और इस गांव को भी वर्स्ट पॉसिबल वे में फिल्म में उन्होंने चित्रित किया है, दिखाया है। यहाँ पर धर्म का किस प्रकार से लोग धंधे के लिए यूज़ करते हैं वो उन्होंने फिल्म में दिखाया है। और एक तिलक लगाया हुआ कैरेक्टर है जो Shamshera के साथ फिल्म में होता है, पर उसे कोई धार्मिक वगैरह नहीं दिखाया। वो जहाँ पर बैठता है उसके पास में एक प्लेट पर लिखा हुआ है कि बाबा मौन में है और दान पेटी सामने है, मतलब वो बस पैसों के लिए ये इस प्रकार से बैठा हुआ है, शायद ऐसा फिल्म दिखाना चाहती है। तो ये सब लोग Shamshera के साथ में हैं शुद्ध सिंह के विरुद्ध। और ये जो शुद्ध सिंह का कैरेक्टर है, इसकी एंट्री के समय फिल्म में कई बार एक विचित्र सा म्यूजिक बैकग्राउंड में बजता है, बड़ा ही विचित्र सी आवाज में कुछ बातें, कुछ शब्द ऐसे कहे गए हैं, शुद्ध सिंह साक्षी रूपम परब्रह्मम, शुद्ध साक्षी रूपम परब्रह्मम, पता नहीं वो क्या क्या शब्द ऐसे विचित्र सी आवाज में बैकग्राउंड में बोले गए हैं। ओवरऑल फिल्म की कहानी की अगर हम बात करें तो ट्रेलर से ही लगभग पूरी कहानी हमारे सामने ही थी, और फिल्म में ऐसा कुछ भी हमें बांध कर रखे शुरुआत से अंत तक, ऐसा कोई ऐसी ऐसी कोई भी बात फिल्म में नहीं थी जो हमारी एक्साइटमेंट, उत्सुकता को फिल्म के अंत तक बनाए रखे। दो घंटे और लगभग उनतालीस मिनट की ये फिल्म है, तो मतलब फिल्म में लगभग एक घंटा भी अगर कम कर दिया जाता तो भी ओवरऑल हमारे एक्सपीरियंस पर शायद ही कोई फ़र्क पड़ता, क्योंकि दिखाने के लिए उनके पास फिल्म में वैसा कुछ भी नहीं था। और सबसे प्रॉब्लमेटिक और हास्यास्पद सीन तो बिल्कुल फिल्म के अंत में था, जहां पर यह दिखाया है कि जो ब्रिटिश है वो बल्ली से सोना लेकर, जो उसने लूटा हुआ है वो सोना लेकर उन्हें आज़ाद करने के लिए वो रेडी थे ब्रिटिश, पर यहाँ पर दूसरी तरफ जो शुद्ध सिंह है और उनके उसके साथ के जितने भी सुरक्षाकर्मी हैं वो ब्रिटिशों को मार देते हैं। यानी जैसे कि मैंने पहले कहा, इवन ब्रिटिशों को भी ये फिल्म एक प्रकार से पॉजिटिव वे में दिखाने का प्रयास करती है, पर दूसरी तरफ जो भी शुद्ध सिंह जिसे बड़ा तिलक लगाते हुए दिखाया है, वो हिंदू संस्कृति को फॉलो करते हुए दिखाया है, उसे पूरी तरीके से जितना हो सके उतना worst possible way possible way में निगेटिव जितना हो सके उतना उसे दिखाने का प्रयास किया है। मैं Shamshera को दूंगा zero out of ten stars. Parental guidance की बात करें तो Ranbir Kapoor और Vaani Kapoor इनका एक रोमांटिक सीन है जहां पर दोनों ही एक प्रकार से थोड़ा सेमिन्यूड उन्हें उस सीन में दिखाया गया है। आ, बाकी तो फिल्म में थोड़ा बहुत वायलेंस है। सेंसर बोर्ड ने फिल्म को यूएस सर्टिफिकेट दिया हुआ है। बाकी दोस्तों आपने अगर फिल्म को देखा है तो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। ये Video देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।